दोस्तों, आज आपके लिए एक और जो है शेयर लेके आ चुका हूँ, काफ़ी तगड़ा शेयर है और आपके जो है ये रडार में रहना चाहिए और मतलब आप इस पर नज़र बना के रखिएगा। काफ़ी अच्छा शेयर है, सब बातें करूँगा इसके फंडामेंटल्स की और दोस्तों इसके चार्ट पे भी लेके जाएंगे और इसके फाइनेंशियल की भी जानकारी मैं आपको दूंगा, तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। और आपको जो है अगर मतलब शेयर मार्केट रिलेटेड न्यूज़ चाहिए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पे मार्केट कैप देखोगे तो दस हज़ार करोड़ का है, तो आप कह सकते हो मिड कैप कंपनी है। और वहीं जो है यहाँ पे पी रेशो देखोगे तो आठ है और वहीं दोस्तों यहाँ पे इंडस्ट्री पी देखोगे तो पंद्रह है। तो आप देख सकते हो कि ग्रोथ अभी बाकी है और यहाँ पे इंडस्ट्री पी से अभी जो है पी रेशो कम है, जो मेरे हिसाब से एक अच्छी बात है, क्योंकि दोस्तों उसमें जो है ग्रो होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं और ये शेयर हमें आगे चढ़ता हुआ भी देखने को मिल सकता है। इतना ही नहीं तो देखिए दोस्तों पीबी रेशो भी ठीक ठाक है दो पॉइंट उनचालीस और वहीं जो है रिटर्न ऑन इक्विटी देखोगे तो सत्ताईस परसेंट है, ये भी बहुत ही अच्छी बात है। और दोस्तों यहाँ पे ईपीएस देख लीजिए six point four four, dividend yield की बात करोगे तो टू पॉइंट जो है टू सिक्स परसेंट और वहीं बुक वैल्यू जो है आपको तेईस पॉइंट जीरो एट और फेस वैल्यू जो है वो आपको देखने को मिल रही है दस। अब दोस्तों ये तो इसके फंडामेंटल्स हो गए और ये पीई रेशियो का थोड़ा जो है आप याद रखिएगा। अब चलिए जाते हैं इसके थोड़े से जो है फाइनेंशियल्स पे। तो ये देख सकते हो दोस्तों इस कंपनी का रेवेन्यू जो है ना, अगर आप देखोगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ता जा रहा है और अगर आप देखोगे तो दिसंबर में कितना आया था तो सोलह सौ यहाँ पे पचपन करोड़ का रेवेन्यू आया था, जिसके हिसाब से अगर आप देखोगे ना तो हर बार हमें जो है ग्रोथ ही देखने को मिली है, चाहे सितंबर से हम कंपेयर करें, क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपेयर करें या ईयर ऑन ईयर कंपेयर करें, हमें ग्रोथ ही देखने को मिली है। अब दोस्तों प्रॉफिट भी देख लेते हैं इसका। तो ये देखिए यहाँ पे प्रॉफिट में तो जो है ना मतलब दिसंबर का थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड आया था, मतलब थोड़ा सा कम आया था, क्योंकि अगर आप देखोगे तो सितंबर में ही कितना, तो यहाँ पे जो है तीन सौ अट्ठाईस करोड़, जबकि तीन सौ करोड़ ही आया दिसंबर में। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो हमें कम देखने को मिला है लगभग अट्ठाईस करोड़ का। और वही दोस्तों यहाँ पे अगर आप दिसंबर दो हज़ार बाईस से दिसंबर दो हज़ार तेईस का कंपेयर करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा कि मतलब सात करोड़ का यहाँ पे मतलब प्रॉफिट हुआ है ज़्यादा। तो ये ये तो हो गया एकदम सिंपल सा कि यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस कैसा है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मतलब प्रॉफिट में अच्छी खासी कंपनी है, थोड़ा सा इस बार कम आया है लेकिन कंपनी तो ठीक ठाक है। अब दोस्तों ये कंपनी है कौन सी, तो ये है Ujjivan Small Finance Bank. जी हाँ, पचपन रुपए का ये शेयर है और दोस्तों काफ़ी अच्छे जो है इसने एक साल में रिटर्न भी दिए हैं, आप देख सकते हो हंड्रेड परसेंट का रिटर्न यहाँ पे मतलब दे चुके हैं। और अब ये एक कंसोलिडेशन फेस में घूम रहा है, तो दोस्तों जैसे यहाँ से एक ब्रेकआउट दे दे तो आप समझ सकते हो कि फिर हमें सौ परसेंट या फिर पचास परसेंट तो यहाँ से चढ़ता हुआ देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात कर लूँ तो ये देखिए यहाँ पे प्रमोटर्स के पास कितना है तो सेवेंटी थ्री परसेंट है, उसके बाद रिटेलर है और जिसमें ट्वेंटी परसेंट है, और फॉरेन इंस्टीट्यूट देखोगे तो वो थ्री पॉइंट सेवन परसेंट है। तो ये टॉप थ्री है। और यहाँ पे मतलब आपको यहाँ पे दिसंबर दो हज़ार तेईस के हिसाब से है और दिसंबर दो हज़ार बाईस के हिसाब से देखोगे तो ज़्यादा कुछ फर्क नहीं है।
आप एक दो परसेंट का फर्क पकड़ सकते हो। अब ये तो हो गया मतलब इसके सारे चीज़ें। अब चलते हैं चार्ट पे और थोड़ा सा इसका चार्ट एनालिसिस करके देखते हैं। तो ये देख लीजिए Ujjivan Small finance bank अभी कितने पे है तो 55 पे। और दोस्तों अभी लाइव मार्केट है इसीलिए थोड़ा ये ऊपर नीचे होता रहेगा। आप देख सकते हो कि मतलब ये तो जो अमेरिकन टाइम है उस हिसाब से बता रहा है, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो दोस्तों थोड़ा सा जूम आउट करूँ तो आप समझ सकते हो काफ़ी अच्छा चढ़ रहा था। लेकिन अब ये मैटर यहाँ पे करता है कि दोस्तों पहली बात तो इसे तोड़ना चाहिए। ये जो है ना मतलब ये बहुत ही ज़बरदस्त रेजिस्टेंस है जो मेरे हिसाब से सिक्सटी टू, सिक्सटी टू के आसपास है। अगर ये इसे तोड़ देना तो, तो फिर दोस्तों ये शेयर काफ़ी ऊपर जाएगा। आप देख सकते हो ये जो है एक रेंज बाउंड के बीच में घूम रहा है, या फिर आप कह सकते हो ये कंसोलिडेशन फेज में है। अब यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि अगर इसे तोड़ दिया नीचे चला गया, मतलब दोस्तों यहाँ पे आके इसे तोड़ दिया तो फिर और भी नीचे जा सकता है। लेकिन वही बात है, अगर मार्केट पॉजिटिव रहा और यहाँ पे न्यूज़ अच्छी आई तो फिर दोस्तों हमें पता है कि यहाँ से वापस कम बैक कर सकता है और सिर्फ इसे तोड़ना है। एक बार इसे तोड़ेगा तो मेरे हिसाब से जो 60 को तोड़ देगा ना एक बार ये रेजिस्टेंस को, फिर ये 80 या फिर दोस्तों 100 तक भी जा सकता है ईजिली। और या अगर अच्छा रहा तो फिर दोस्तों 200 तक भी जा सकता है, मतलब एक अच्छी रैली रही तो। लेकिन ये पक्की बात, इसे तोड़ने के बाद 100 तो ये टच करेगा ही। वैसे आपके अगर पोर्टफोलियो में है तो दोस्तों आपने कितने में लिया था कमेंट करके जरूर बताइए। और अभी आपको प्रॉफिट है इसमें या फिर अभी आपने जो है यहाँ पे ले लिया होगा तो आपको लॉस है, वो भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी इस शेयर में जो है दम तो अच्छा खासा है। और बाकी ये देखिए ये मतलब अब ये एक तरह का आप देख सकते हो कि मतलब कंसोलिडेशन फेस में घूम रहा है। जब इसे या फिर इसे नीचे तोड़ेगा तभी आपको जो है ये एक शेयर भागता हुआ देखने को मिलेगा। आप इसे अपनी रडार में रखिएगा। बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना।